तो वहीं उत्तर प्रदेश में हुए मदरसों के सर्वे पर मौलाना अरशद मदनी के बयान पर राज्य मंत्री कपिल देव अग्रवाल ने पलटवार किया। उन्होंने कहा कि अरशद मदनी का बयान बेहद ही आपत्तिजनक है, उन्हें ऐसी बयानबाजी नहीं करनी चाहिए। हमारे देश के प्रधानमंत्री और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ की यही सोच है कि दीनी मदरसों में पढ़ने वाले बच्चों के एक हाथ में दीनी किताब हो और दूसरे हाथ में लैपटॉप हो। मदरसों में दीनी तालीम के नाम पर सिर्फ बच्चों के जीवन से खिलवाड़ किया जा रहा है। दरअसल दारुल उलूम देवबंद में मौलाना अरशद मदनी ने मदरसों के सर्वे को लेकर प्रदेश के सभी मदरसों के मौलानाओं के साथ शक्ति प्रदर्शन करते योगी सरकार पर निशाना साधा था और ये कहा था कि उन्हें मदरसों के लिए सरकार से किसी मदद की जरूरत नहीं। उनके इसी बयान पर जवाब देते हुए यूपी सरकार में राज्य मंत्री कपिल देव अग्रवाल का बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि दारुल उलूम हिंदुस्तान की एक बड़ी संस्था है और अरशद मदनी के द्वारा इस तरह की बयानबाजी करना आपत्तिजनक है। सवाल किसी भी रूप में सरकारी मदद देने या लेने का नहीं है। पीएम मोदी और सीएम योगी सिर्फ ये चाहते हैं कि दीन की पढ़ाई के साथ दूसरे हाथ में बच्चों के लैपटॉप हो। अब इससे पहले आपको सुनाते हैं वो बयान जिसको लेकर ये विवाद शुरू हुआ।
एक हर्फ नहीं जानता है आदमी ए बी सी डी दाखिल हो जाए, हम उसे अलिफ बेते सिखलाएँगे, ए बी सी डी ने अलिफ बेते सिखलाएँगे। और मरने के करीब हो और कहे मैं पढ़ना चाहता हूँ, क्या?
और इसी के साथ ही उत्तर प्रदेश बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Aaryaa News.